जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel में फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं PRK UNBOXING YouTube channel. दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं वायरल खबर के बारे में, जो कि किसी कहीं पे भी आपने पढ़ा होगा सोशल मीडिया किसी न्यूज़ चैनल पर कि 1 अप्रैल से रेलवे मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने बताया है कि 1 अप्रैल से सारी पैसेंजर मेल एक्सप्रेस ट्रेन फिर से पटरी पर आ जाएंगी। दोस्तों, इसके पीछे का सच क्या है दोस्तों, मैं आपको वीडियो में पूरा बताने वाला हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले प्यार भरा रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना। इसी तरह की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साइड में बेल आइकन दिख रहा होगा उसे प्रेस कर लेना ताकि वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलती रहे। दोस्तों चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। रेल मुसाफिरों के लिए अच्छी खबर, इस तारीख से पटरी पर दौड़ने लगेंगी सभी रूट की पैसेंजर ट्रेन। लेकिन देश में कोरोना का कहर धीरे धीरे कम हो रहा है। रोजाना सामने आने वाले मामले भी लगातार कमी देखी जा रही है। कई ऐसे राज्य और केंद्र शासित प्रदेश है जहां से कोरोना से मौत की खबर नहीं आई है। कोरोना का कहर कम होने के बाद सभी गतिविधियां को धीरे धीरे सम्मान हो रही है। इस बीच रेल मुसाफिरों के लिए एक राहत भरी खबर सामने आई है। रेल मंत्रालय के सूत्र के अनुसार 1 अप्रैल से सभी पैसेंजर ट्रेन पटरी पर दौड़ने लगेंगी। दोस्तों, इस तरह का कुछ आपको न्यूज़ देखने को मिला होगा। दोस्तों, इसके आगे का सच जान लीजिए। दोस्तों, इसके आगे का सच आप देख, दोस्तों आप स्क्रीन पे भी देख लीजिए। फैक्ट चेक की पड़ताल में इसको क्या कहा गया है। दावा, एक खबर में दावा किया जा रहा है कि भारतीय रेलवे 1 अप्रैल 2021 से सभी ट्रेन शुरू कर दी जाएगी। दोस्तों, फैक्ट चेक पड़ताल में यह दावा फर्जी निकला है। दोस्तों दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा 1 अप्रैल से जो ट्रेन का दावा किया जा रहा है सारी ट्रेन फिर से पटरी पर आ जाएंगी। दोस्तों तो दोस्तों ऐसा कुछ नहीं है, मिनिस्ट्री ऑफ रेलवे ने ऐसा कोई ट्वीट करके नहीं बताया। दोस्तों यह दावा फर्जी है, मतलब 1 अप्रैल से कोई ट्रेन चलाने का निर्णय अभी सरकार ने नहीं लिया है। दोस्तों दोस्तों आपको इस वीडियो से पता चल गया होगा कि यह दावा फर्जी है। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो शेयर करें। दोस्तों वीडियो से रिलेटेड कोई डाउट होता तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक अपना ख्याल रखिए, सुरक्षित रहिए और फर्जी दावे में ना आए। जय हिंद, वंदे मातरम।